Hello guys and welcome back to our YouTube channel. आज हम लोग देखेंगे कि मंडे के दिन मार्केट किस तरह से बिहेव कर सकता है, कहाँ पे जा सकता है, कैसे जा सकता है, ठीक है। मार्केट चलता है स्टॉप लॉसेस के बेसिस पे, मार्केट मूव करता है स्टॉप लॉसेस के बेसिस पे, तो उसी बेसिस पे एनालिसिस भी होना चाहिए, अपना ट्रेडिंग प्लान भी होना चाहिए, ठीक है। दो तीन दिन से कंटिन्यू, चार दिन से मैं ट्रेडिंग प्लान फॉर टुडे ये सुबह सुबह अपलोड करता हूँ, लेकिन आज मैं संडे है इसलिए कल के लिए एडवांस में आप लोगों के लिए ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। तो इस तरह की वीडियो और भी चाहिए तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हो, ठीक है। सबसे पहले किसी भी प्लान का स्टार्टिंग होती है मार्किंग करने से जोन्स, ठीक है। तो जो जोन्स होते हैं, जोन्स को मार्क करोगे तो वो अपना फर्स्ट स्टेप होता है कि हाँ एक्यूरेट और करेक्ट जोन्स हमको मार्क करने चाहिए। तो ये जो जोन मैंने मार्क कर रखे हैं, ये मैंने क्यों कर रखे हैं, किस तरह से कर रखे हैं, ये आप लोग सीख के अपने चार्ट्स पे मार्क कर सकते हो। और कल आप लोग देखोगे कि किस तरह से जो भी जोन्स मैंने मार्क किए उसके ऊपर मार्केट किस तरह से रिएक्ट करता है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे मार्केट ने यहाँ पे थोड़ा सा बायर्स को इनवाइट किया था सपोर्ट पे, राइट। तो यहाँ पे सपोर्ट पे बायर्स को इनवाइट करने के बाद मार्केट ब्रेक किया था, ये हो गया। एक बार मार्केट ने रिस्पेक्ट किया, दूसरी बार मार्केट नीचे से आया तो यहाँ पे भी रिस्पेक्ट किया, यहाँ पे भी रिस्पेक्ट किया, यहाँ पे भी रिस्पेक्ट किया। फिर मार्केट जब ऊपर से आया तो यहाँ पे भी मार्केट ने रिस्पेक्ट किया है, यानी कि कुछ ना कुछ मूव वहाँ पे बताया कि हाँ ये जोन की वजह से ये मूव आया, राइट। इस तरह का अगर मार्केट ने अपने को बताया तो उस जोन्स को अपने को मार्क करना चाहिए। ये हो गया नंबर वन रीजन कि ये जोन्स मार्क करने के पीछे का रीजन क्या है। इस जोन की मैं अगर बात करूँ तो ये देखिए एग्जैक्टली यहाँ पे मार्केट ने ग्रीन कैंडल बनाया था, नीचे आया, एग्जैक्टली यहाँ से रिजेक्शन लिया, फिर से जब आया मार्केट ने फिर से यहाँ पे रिजेक्शन लेने की कोशिश की, राइट। तो तीन बार मार्केट ने कंटिन्यूअसली अगर इस मूव को रिस्पेक्ट किया है तो इस जोन को भी अपने को मार्क करना चाहिए। अब हम डायरेक्टली देखते हैं कि कल मार्केट क्या कर सकता है, ठीक है। According to chart reading secrets and strategy, ये वाली जो वीडियो है इसको अगर देखोगे तो प्रॉपरली पता चलेगा कि क्या अपना व्यू होना चाहिए था। लेकिन अभी मार्केट ने थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंस क्रिएट किया है, ठीक है। मार्केट डेफिनेटली कुछ ना कुछ करके सेलर्स को जरूर इनवाइट कर रहा था, राइट। इसीलिए कल जो मैंने बोला था आपको कल के ट्रेडिंग प्लान में कि मार्केट इस तरह से जाएगा, वैसा ही मार्केट गया, राइट। सारी चीजें एडवांस में मैंने ऑलरेडी बोल दी थी। इस दिन पे भी जो ट्रेडिंग प्लान था उसमें भी बोला था कि मार्केट किस तरह से मूव करेगा। इसके शॉर्ट क्लिप्स रील्स इंस्टाग्राम पे अपलोडेड है, आप लोग अगर फॉलो नहीं करते तो कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो रीजन है कि मैं क्यों यहाँ पे बुलिश व्यू रख रहा हूँ, और आज भी मैं आपको कहीं ना कहीं बुलिश व्यू के पीछे के रीजन बताऊंगा, ठीक है। और सेल कब करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो reason number one, market continuously sellers को इनवाइट कर रहा है, राइट। ये हो गया रीजन। सेकंड रीजन, फिर से मार्केट ने यहाँ पे क्या किया, ब्रेकडाउन, फिर से सेलर्स को इनवाइट किया, फिर से मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे सेलर्स को इनवाइट किया। तो कंटिन्यूअसली ये जो जोन है, ये पूरा जोन है, मार्केट सेलर्स को बुला तो रहा है, मार्केट यहाँ पे ब्रेकडाउन तो दे रहा है कंटिन्यूअसली, लेकिन क्या मार्केट नीचे जा रहा है?
नहीं जा रहा है। सभी को दिख रहा है कि मार्केट नीचे नहीं जा रहा है, लेकिन सिर्फ सेलर्स को इन्वाइट कर रहा है, इसीलिए मार्केट ऊपर जाएगा, क्योंकि बहुत सारे पोजिशनल सेलर्स होते हैं, बहुत सारे ऑप्शन सेलर्स होते हैं जो पोजिशनल ट्रेडिंग करते हैं, उन लोगों के स्टॉप लॉसेस होते हैं ऊपर, ठीक है। ये एक रीजन हो गया कि क्यों मैंने इस मूव को प्रिडिक्ट किया था। अब कल मार्केट में किस तरह से मूवमेंट आ सकता है, तीन टाइप के प्लान्स मैं आपको बताऊंगा। नंबर वन, अभी फिलहाल मार्केट में इस तरह का एक kind of W type pattern बन चुका है और उसका ब्रेकआउट यहाँ पे हो चुका है, राइट। अब इस ब्रेकआउट पे जो कि एंडिंग में हुआ था, डे एंड के तरफ मार्केट ने इस वाले ब्रेकआउट को दिया था, तो बहुत सारे लोगों ने बीटीएसटी ले लिया होगा, दूसरे टाइप के लोगों ने बुलिश पोजीशन बनाना चालू कर दी होगी, राइट, क्योंकि ऑब्वियस सा ब्रेकआउट है, ब्रेकआउट रीटेस्ट एंड फिर से दो तीन ग्रीन कैंडल्स भी बना दिया मार्केट ने, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं मैक्सिमम लोग बाइंग साइड देख रहे होंगे, राइट। अब जिसने भी यहाँ पे ऊपर के पो-, अ, ऊपर के लेवल पे यहाँ पे बाई किया है, ठीक है, लोग यहाँ पे प्रेडिक्ट नहीं कर पाते, लोग यहाँ पे उसको पकड़ नहीं पाते, और कहाँ पे एंटर करते हैं लोग, ब्रेकआउट्स पे एंटर करते हैं। और ये सबसे गलत चीज़ होती है कोई भी एंट्री लेने की। ब्रेकआउट्स हम लोग ट्रेड नहीं करते, ना ही मैं अपने स्टूडेंट्स को सिखाता हूँ, और अपने पूरे चैनल पे आपको उस तरह का कंटेंट ही नहीं मिलेगा जो मार्केट में काम नहीं करता है, ठीक है। आप लोग डेली ब्रेकआउट्स फॉलो करते हो, आप लोग चार्ट पैटर्न्स फॉलो करते हो, आप लोगों को पता है ये कितना काम करता है आपके लिए, ठीक है। तो प्रैक्टिकली चीज़ें को, चीज़ों को सीखना है तो हमारे यूट्यूब चैनल की सारी वीडियोस देख लोगे तो आपको डेफिनेटली प्रैक्टिकल नॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। तो नंबर वन प्लान, यहाँ पे एक फॉर्मेशन हो सकता है एम पैटर्न का, जो कि अगर इस तरह से मार्केट बताता है तो यहाँ पे कौन आएगा, सेलर्स आएंगे। तो अगर मार्केट को एक अप मूव करना है कंटिन्यू, तो फिर सबसे पहले मार्केट यहाँ पे जो बायर्स आ चुके हैं उनको रिमूव करेगा। अब रिमूव करने के लिए उसके पास दो ऑप्शन है, या तो फ्लैट खुलते ही पहले एक नीचे पिन मारे इस तरह की, यानी कि एक क्विक मूव कर दे, राइट। इस क्विक मूव से क्या होगा, यहाँ पे जो बायर्स है वो थोड़ा सा रिमूव हो जाएंगे और दूसरे टाइप के लोग इस ब्रेकआउट के ऊपर सेलर्स आ जाएंगे। तो ये हो गया नंबर वन रीजन कि अगर मार्केट खुलते ही यहाँ पे इस तरह का मूव करता है तो यहाँ पे जो बायर्स आ गए उनके भी ऐसे लेट हो जाएंगे और दूसरे टाइप के लोग यहाँ पे सेलर्स भी आ जाएंगे। तो इस सिचुएशन में अगर मार्केट नीचे आके फिर से यहाँ पे रीटेस्ट वगैरह करने का बताता है तो डेफिनेटली मार्केट ऊपर के साइड का एक मोमेंटम कर सकता है यहाँ तक का, ठीक है, फोर्टी टू फाइव हंड्रेड तक यहाँ से मार्केट जा सकता है। क्यों जा सकता है? क्योंकि यहाँ पे बायर्स इन्वाइटेड है, पहले उनको रिमूव करेगा और फिर उन, अ, अपने जो ओरिजिनल डायरेक्शन है बाइंग साइड का उसमें कंटिन्यू करेगा, ठीक है। ये हो गया फर्स्ट प्लान अगर फ्लैट खुलता है तो। और अगर इस तरह से मार्केट बिहेव करता है तो हम लोग कोई भी पूरी दुनिया में इस तरह से बता नहीं सकते कि मार्केट कल यही करेगा, मार्केट कल वही करेगा, एस्ट्रोलॉजी वगैरह इस तरह की चीज़ें मार्केट में काम नहीं करती है, ठीक है। हम लोग क्या कर सकते हैं, अपने एक्सपीरियंस के थ्रू दो तीन प्लान बना सकते हैं और अगर उस प्लान के अकॉर्डिंग मार्केट दिखता है तो अपन यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं, ठीक है। इसीलिए बोलते हैं plan your trade and trade your plan. अगर प्लान ही रेडी नहीं है तो फिर आप लोगों को मार्केट ऊपर जा रहा है तो ऊपर के साइड का ट्रेड दिखेगा, नीचे जा रहा है तो नीचे साइड का ट्रेड दिखेगा। तो ऐसा नहीं करना है, तो प्लान रेडी होना चाहिए। तो नंबर वन प्लान आपको बता दिया।
दूसरे टाइप का प्लान है, अगर खुल ही जाता है गैप डाउन तो खुल ही जाता है अगर गैप डाउन और फिर मार्केट इस तरह से आता है तो भी इस तरह का एक मोमेंटम मार्केट कर सकता है। तो ये जो दो प्लान है, दो प्लान में मैंने आपको बता दिया है कि बुलिश साइड के मूव किस तरह से कल के लिए मार्केट में आ सकते हैं। अब सेलिंग हमको कब करनी है, अभी मार्केट में अपने को दिख क्या रहा है? अभी अपने को दिख रहा है कि मार्केट थोड़ा सा नो डाउट यहाँ पे सेलिंग जोन में है, सेलिंग प्रेशर में है, ठीक है। इस जोन के 50% के नीचे ही मार्केट ट्रैवल कर रहा है, राइट, ये भी अपने को दिखता है। अब अपने को सेलिंग कंफर्मेशन कब होगा कि हाँ मार्केट एक और डाउन मूव कर सकता है अच्छा खासा, वो अपने को कंफर्म होगा सिंपल 50% रूल के थ्रू। बॉटम से लेके सेफ प्लेयर्स के लिए सबसे पहले यहाँ से ले लेना, बॉटम से लेके अगर मार्केट इस मूव के आसपास, इस जोन के आसपास आकर अगर टाइम पास करेगा, कब तक टाइम पास करेगा, 12 बज गए, 12:30 बज गए, मार्केट यहाँ पे आ तो गया है और यहीं पे टाइम पास कर रहा है। कौन से, इस एग्जैक्ट सपोर्ट पे। एग्जैक्ट सपोर्ट क्यों रहेगा ये थोड़ा सा ध्यान से समझना मेरी बात है। अगर आप लोगों को डिफिकल्ट लग रहा है फिर से वीडियो को देखो तो समझेंगी ये चीज़ें, ठीक है। जिनको 2 3 4 साल का एक्सपीरियंस है उनको ईजिली समझेंगी मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे मार्केट ने क्या लिया था, एक सपोर्ट लिया था। यहाँ पे मार्केट ने क्या लिया था, एक रेजिस्टेंस लिया था। यहाँ पे भी मार्केट ने एक शो किया था कि हाँ ये जोन इंपॉर्टेंट है। अब मार्केट अगर फिर से इस जोन के आसपास आता है, चांसेस बहुत हाई है कि मार्केट नीचे के साइड का मोमेंटम कर देगा। कौन सा जोन है और उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न सिंपली यहाँ से यहाँ तक जो बायर्स आ चुके हैं, इन बायर्स को 50% तक अगर मार्केट एब्जॉर्ब कर लेता है तो इसका मतलब है कि ये buyers they are no more strong and इसलिए मार्केट नीचे जा सकता है। ये हो गया रीज़न, ठीक है। अब सेलिंग के लिए मैंने आपको रीज़न बता दिया, 50% का जो जोन है उसको याद रखना। यहाँ पे अगर मार्केट मिलता है बारह साढ़े बारह के आसपास तो एक अच्छा सा पुल बैक देख के आप लोग सेल साइड के लिए ट्रेड ले सकते हो, ठीक है। तो दो प्लान बता दिए बाइंग साइड के लिए, नंबर वन इस तरह से, नंबर टू ओपन ही हो गया यहाँ पे इस तरह से, राइट, ये हो गया नंबर टू। लेकिन तीसरा जो प्लान है, अगर मार्केट यहाँ पे आके बहुत देर टाइम पास करता है इस तरह से, तो फिर डेफिनेटली मार्केट नीचे के साइड का मोमेंटम कर सकता है, क्योंकि जो सेलर्स इतने दिन में आ चुके हैं उनको रिमूव तो कर दिया है मार्केट ने, राइट, रिमूव कर दिया। और अगर इसको जाना है तो के लिए मैं आपको एनालिसिस बता रहा हूँ, ठीक है। अगर नीचे जाना ही है तो मार्केट इस तरह से बिहेव करेगा, ले-, लेकिन अगर इसको ऊपर जाना है तो डेफिनेटली जो पहले दो प्लान्स मैंने बताया उसको मार्केट फॉलो कर सकता है, क्योंकि यहाँ पे और भी सेलर्स अभी पेंडिंग है। यहाँ पे जो सेलर्स आ गए थे, यहाँ पे जो सेलर्स आ गए थे, यहाँ पे जो सेलर्स आ गए थे, इन लोगों के स्टॉप लॉसेस अभी भी पेंडिंग है ऊपर के साइड में। वो अगर मार्केट को हिट करना है तो उसको कंटिन्यू करना चाहिए अपने इस मोमेंटम को। वो अब कल करे या परसों करे वो अपन नहीं बोल सकते, बट प्लान्स क्लियर है, रीजंस क्लियर है। अब प्लान बनाओ आप लोग, आपके चार्ट, जो, चार्ट्स पे जोन्स को मार्क कर लो, तो फिर डेफिनेटली आप लोगों को कल के लिए थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। अगर मुझे कुछ लाइव मार्केट में दिखता है फ्री TELEGRAM पे अपडेट कर दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। Thank you so much for watching this video guys, see you in the next video. Thank you.